नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए, इसमें हम देख रहे हैं CURRENT AFFAIRS जनवरी 2016 से लेके अप्रैल 2017 तक देखेंगे, जो कि जितने भी एग्जाम्स होते हैं इंडिया में, competitive exams, UPSC, UPPSC, SSC, CGL जैसे भी एमपीएससी वाला आने वाला है, और जितने भी एग्जाम्स है सबके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये पहला पार्ट हो चुका है और सेकंड पार्ट हम करेंगे। वन लाइनर जीके टाइप में इसमें बनाया, जो भी चीजें डिटेल में एक्सप्लेन करने वाली है उसमें मैंने पिक्स का यूज किया है, प्लस जो पीआईबी की पिक्स हैं जैसे कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो और, अ, जुद्धा हिंदू की कई जगह पिक्स यूज की हैं। देखिए यहाँ पे तक हम लोग बोल चुके थे कि बी एस फोर से लेके डायरेक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि बी एस फाइव नहीं आएगा। पहले प्लान था बी एस फाइव आएगा 2019 में, लेकिन अब ये प्लान है कि 2001 अप्रैल 2020 से अभी डायरेक्टली बी एस फोर से डायरेक्ट आ जाएगा बी एस सिक्स, तो ये आप याद रखिएगा। फिर ये है तेजस, पहला ऐसा ये इंडियन एयरक्राफ्ट है जिसने पार्टिसिपेट किया था इंटरनेशनल एयर शो में, और ये कहाँ पे किया था? साखिर एयरबेस में, बहराइन में। तो Tejas take parts in takes part in international air show for the first time. Tejas aircraft है, ये इंडिजिनस है, इंडिया ने डेवलप किया है इसको। ये सिंगल सीट है, सिंगल जेट इंजन है, multi role light fighter plane है ये। और इसको डेवलप किसने किया है? एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने और हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड ने। किसके लिए इंडिया में किन फोर्सेस के लिए? ये इंडियन एयरफोर्स के लिए और इंडियन नेवी के लिए। ये तीन डिकेड से इसमें लग रहे थे, लगभग 30 साल से ज्यादा लगा है इसमें मेकिंग करने में। 1980 से ये लोग लगे हुए थे। पहले लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम था, उसी को बाद में ये जो नाइनटीन एटीज में था, और ये बाद में फिर ये देखिए लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट ये जो प्रोग्राम था, ये जो एम आई जी यानी मिग ट्वेंटी वन जो फाइटर प्लेन थे उन वो ये एज के साथ उन में खराबी आती है यार, मतलब अपडेट करने के लिए, एजिंग को अपडेट करने के लिए, उसी को रिप्लेस करने के लिए तेजस को लाया गया था ये। और ये मतलब इस प्रोग्राम को रिप्लेस किया गया था और फाइनली इसको नाम दिया गया था तेजस, मतलब होता है रेडिएंट। और ये किसने नाम दिया था? प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। तो ये सब आप याद रखिएगा। तेजस एक इंडिजिनस ये फाइटर प्लेन है, मिग 21 को रिप्लेस करने के लिए लाया गया। ये पहला ऐसा इंडियन एयरक्राफ्ट है जिसने पार्टिसिपेट किया एक इंटरनेशनल एयर शो में। कहाँ पे पार्टिसिपेट किया? साखिर एयरबेस में, बहराइन में। 2016 की न्यूज है ये। और इसमें ये इसको नाम किसने दिया? प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने। इसकी जो कैपेसिटी है, सुपरसोनिक कैपेसिटी है इसकी सभी एल्टीट्यूड पे, तो ये आप याद रखिएगा। फिर है ये 15 पार्श्वनाथ दिल्ली इंटरनेशनल चेस ये टूर्नामेंट हुआ था। देखिए ये 2017 की न्यूज है, अभी जनवरी की न्यूज है ये 2017 की। इसमें टॉप सीडेड ये जीएम फारूक जीएम फारूक अमोनाटोव ये जीते हैं तजाकिस्तान के। तो इन्होंने जीती है fifteenth Parshvanath Delhi international chess tournament और इन्होंने हराया किसको है? ये दीप्तायन घोष को, जो कि कोलकाता के हैं। तो ऐसे नाम याद ज़रूर रख लीजिएगा कि ये पूछा जा सकता है कि who is the winner of fifteenth Parshvanath Delhi international chess. तो इनका नाम क्या है? फारूक अमोनाटोव, ये इनका नाम है फारूक अमोनाटोव, तजाकिस्तान से हैं, तजिकिस्तान से हैं फारूक अमोनाटोव। इन्होंने जीती है fifteenth Parshvanath Delhi international chess और इन्होंने हराया किसको? दीप्तायन घोष को कोलकाता से। अनुराधा रॉय, इनको ये इंडियन नॉवलिस्ट हैं और जर्नलिस्ट हैं, जिनको ये 2016 का डीएससी प्राइज मिला था साउथ एशियन लिटरेचर के लिए। इस बार का अभी अनाउंस नहीं हुआ है, मार्च इकतीस तक उसमें एंट्री देनी है, तो अभी इसलिए इसमें उसको नहीं लिखा है, ये पिछले साल की न्यूज है। अनुराधा राय को मिला था। इनकी कौन सी नॉवेल के लिए? स्लीपिंग ऑन जुपिटर। तो ये स्लीपिंग ऑन जुपिटर इन्होंने नॉवेल लिखी थी अनुराधा रॉय, ये इंडियन नॉवेलिस्ट हैं और जर्नलिस्ट हैं, इनको अवार्ड मिला था 2016 का DSC prize for South Asian literature. Taiwan, वैसे आपने सुना होगा कभी वन चाइना पॉलिसी, उसमें बोलता है ये चाइना की, जैसे ताइवान है और और भी चाइना के जितने भी रीजन्स हैं उनको सबको वन चाइना के अंडर मानना चाहिए। जैसे ट्रंप में भी जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं उनसे भी विवाद हो गया था चाइना का, और इंडिया से भी होता रहता है कि चाइना सबसे एक्सपेक्ट करता है कि उनके जो ताइवान है उनको वन चाइना का पार्ट माना जाए, लेकिन चाइना खुद ऐसा करता नहीं, क्योंकि जैसे इंडिया का अरुणाचल प्रदेश आपने देखा होगा, चाइना हमेशा अपने मैप में दिखाता रहता है। तो यही है, ये ताइवान इसीलिए काफी न्यूज में रहता है कई बार। ताइवान ने पहली फीमेल प्रेसिडेंट चूज की थी 2016 में, उनका नाम है साई इंग वेन, टी शायद यहाँ पे साइलेंट है। तो Taiwan elects first female president Tsai Ing Wen, और ये किस पार्टी की थी? डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी की 2016 के इलेक्शंस में। तो 2016 के इलेक्शंस में ताइवान में पहली फीमेल प्रेसिडेंट आई थी साई इंग वेंग। नाम याद रखिएगा, यूपीपीएससी में कई बार पूछ लेते हैं। मुफ्ती मोहम्मद सईद जो कि पीडीपी पार्टी के हैं, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के, जम्मू कश्मीर में, जो कि अभी ये बीजेपी के साथ सत्ता में दो बार ही चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं जम्मू कश्मीर के, और ये पहले मुस्लिम होम मिनिस्टर भी थे इंडिया के, इनकी डेथ हो गई थी। इंडिया का पहला जो स्पेस पार्क है वो बेंगलुरु में ये सेटअप किया था इसरो ने, और इसमें इसकी खासियत क्या थी कि ये इसमें प्राइवेट इंडस्ट्रीज को भी अलाउ किया जाएगा कि वो अपने जो भी सब सिस्टम्स हैं या कंपोनेंट्स होते हैं सैटेलाइट के लिए उनको टेस्टिंग कर सकें। तो इंडिया का पहला स्पेस पार्क कहाँ पे है? बेंगलुरु में, और इसको सेटअप किसने किया? इसरो ने, ये आप याद रखिएगा। और यहाँ पे प्राइवेट इंडस्ट्रीज भी अलाउड है।
श्याम बेनेगल कमेटी के बारे में तो मैं कई बार बता चुका हूँ सीबीएसएफसी यानी कि central board of film certification में रिफॉर्म्स के लिए प्लस सिनेमेटोग्राफ एक्ट रूल्स में बदलाव के लिए और कई बार जो जैसे इसमें बोलते हैं कि ये सेंसर बोर्ड है, आप इसमें जो रेटिंग है उसको दीजिए बस कि जैसे ए ग्रेड बी ग्रेड दीजिए, ये सेंसर मत दीजिए, इस फ़िल्म सर्टिफिकेशन बोर्ड है ये केवल सेंसर मत करिए फ़िल्म को, उसीलिए कई सारे रिफॉर्म थे और श्याम बेनेगल कमेटी की रिकमेंडेशन भी बता चुका हूँ मैं आपको कि वो बोल रहे थे कि कोई भी फ़िल्म को आप काटिए पीटिए मत, उसमें बस सर्टिफिकेट दे दीजिए कि वो 18 से ऊपर है, ए कैटेगरी के दो से ज़्यादा होनी चाहिए, बी कैटेगरी के, तो ये सब चीज़ें इसमें चल रही थी। नाम ज़रूर याद रखिएगा, श्याम बेनेगल कमेटी है। ऑपरेशन धांगू सुरक्षा, देखिए पठानकोट एयरबेस पे अटैक हो गया था 2016 की स्टार्टिंग में एक जनवरी को। उसके बाद इंडियन आर्मी ने एक ऑपरेशन चलाया था, धांगू ऑपरेशन धांगू सुरक्षा, और इसको किसने चलाया था? इंडियन आर्मी ने चलाया था। पठानकोट एयरबेस में जो लोग टेररिस्ट घुस आए थे पाकिस्तान से, पंजाब के बेस में, उनको खदेड़ने के लिए। और इसकी एक और इम्पोर्टेंट बात है कि पठानकोट जो एयरफोर्स में बेस में जो अटैक हुआ था पाकिस्तान की तरफ़ से, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी यूनाइटेड जिहाद काउंसिल ने, जो कि एक कश्मीरी कश्मीर बेस्ड मिलिटेंट ग्रुप है ये। लेकिन इंडिया को शक है और भी कई सारे ग्रुप पे जो पाकिस्तान के हैं। फिर एक है प्रोजेक्ट 28, देखिए आईएनएस कदमत है ये जो, ये सेकंड शिप है प्रोजेक्ट 28 का। ये इसलिए प्रोजेक्ट चलाया गया था एंटी सबमरीन वॉरफेयर जो कॉर्वेट्स होती हैं, यानी कि वॉरशिप बनाने के लिए चलाया गया था। तो इसमें सेकंड शिप है कदमत, और इसको ये कमीशन किया गया नेवल डॉकयार्ड विशाखापत्तनम में, इंडियन नेवी ने किया। उसके बारे में और कुछ जान लेते हैं। देखिए कमरोट कमोर्टा क्लास कॉर्वेट बोलते हैं इसको, या इसी के लिए प्रोजेक्ट 28 स्टार्ट किया गया था। तो ये कमोर्टा क्लास कॉर्वेट है ये। और देखिए वॉरशिप होते हैं जो एंटी सबमरीन वॉरफेयर ये होते हैं कॉर्वेट्स, और इनको ये, ये नेवी के लिए बनाया जाता है। इसको कहाँ पे बनाया जाता है? Garden research, garden reach ship builders and engineers, यानी कि G R S C Kolkata में बनाया जाता है। सबसे पहले ये देखिए, सबसे पहले बनाया गया था आईएनएस कमोर्टा, और जो सेकंड है वो है आईएनएस कदमत। तो आईएनएस कदमत को 2016 में कमीशन किया गया है, आईएनएस कमोर्टा को 2014 में। दो और बचे, चार बनाने टोटल, दो बचे आईएनएस किल्टन और आईएनएस कावरट्टी। ये किल्टन और कावरट्टी जो है ये लक्षद्वीप आपने देखा होगा आर्किपेलॉजी जो इंडियन के ये अरेबियन सी में है लक्षद्वीप, ये पूरा आइलैंड टेरिटरीज है, चेन है पूरी आइलैंड की, उसमें से दो हैं आइलैंड, किल्टन एंड कवरट्टी। कवरट्टी तो लक्षद्वीप की कैपिटल भी है, उसी के नाम पे बनाया गया है प्रोजेक्ट 28 में। जो लास्ट के दो हैं उनको बनाया जा रहा है। इंडिजिनसली डिजाइंड और बिल्ड है ये।
प्रोजेक्ट 28 को 2003 में अप्रूव किया गया था और फिर उसके बाद 2015 में फाइनली इसको कमेंस किया गया। तो ये आप याद ज़रूर रखिएगा। प्रोजेक्ट 28 को किस लिए किया गया था? एंटी सबमरीन वॉरफेयर कॉवरेट्स यानी कि वॉरशिप बनाने के लिए, और इसको कमोर्टा क्लास कॉवरेट भी बोलते हैं। तो ये आप ज़रूर याद रखिएगा। 2014 में सबसे पहला आया था इसका शिप कमोर्टा, और 2016 में आया है आईएनएस कदमत। ये कदमत क्या है? एंटी सबमरीन वॉरफेयर कॉवरेट है ये। और दो और आने बाकी हैं, किल्टन और कवरट्टी, जो कि लक्षद्वीप के आइलैंड के नाम पे बनाए गए हैं और इंडिजिनसली ये पूरा इंडियन नेवी के लिए बनाया गया है। ये आप याद रखिएगा इसको। आईएनएस कदमत जो है ये सेकंड शिप है प्रोजेक्ट 28 का, क्लास एंटी सबमरीन वॉरफेयर है ये। फिर उसके बाद एक हॉपमैन कप होता है, ये एनुअल कप होता है। देखिए आठ टीम इसमें पार्टिसिपेट करती हैं। ऑस्ट्रेलिया में पर्थ में होता है, वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में होता है, और ये अर्ली जनवरी में होता है या फिर दिसंबर में होता है। कई बार इसमें क्या होता है, मिक्स जेंडर टीम्स होती हैं और कंट्री बाय कंट्री इसमें परफॉर्म किया जाता है। देखिए 2016 के हॉपमैन कप में ऑस्ट्रेलिया जीता था, ऑस्ट्रेलिया ने हराया था यूक्रेन को। और 2017 का जो हॉपमैन कप है अभी हुआ था जनवरी 2017 में, उसमें फ्रांस जीता था, फ्रांस ने हराया था यूनाइटेड स्टेट्स को। तो ये ज़रूर याद रखिएगा, हॉपमैन कप है ये इंटरनेशनल एनुअल इंटरनेशनल कप होता है, ये ऑस्ट्रेलिया में होता है। टेनिस कप होता है, हार्ड कोर्ट टेनिस टूर्नामेंट है ये इंडोर, और 2016 में ऑस्ट्रेलिया जीती थी और 2017 में फ्रांस जीता है यूएस को हरा के। मिक्स्ड जेंडर टीम इसमें पार्टिसिपेट करती है कंट्री बाय कंट्री बेसिस पे। आठ टीम इसमें पार्टिसिपेट करती है हार्ड कोर्ट टेनिस टूर्नामेंट में। फिर एक होता है फ्लेमिंगो फेस्टिवल, ये हर बार मनाया जाता है कहाँ पे? पुलिकट लेक पे, जो कि नेल्लापट्टू बर्ड सेंचुरी में है, आंध्र प्रदेश में है ये। आंध्र प्रदेश में पुलिकट लेक बर्ड सेंचुरी के आसपास एक जगह है, सुल्लूर पेटा करके है और नेल्लूर डिस्ट्रिक्ट में है। वहाँ पे हर साल मनाया जाता है फ्लेमिंगो फेस्टिवल मनाया जाता है, जिससे कि जो मतलब पीपल हैं और जो कई सारे बर्ड्स हैं वो आपस में एक तरह से कल्चर बन जाए दोनों के बीच में। और हर बार जैसे कई सारी ये पंद्रह हजार से ज्यादा फ्लेमिंगो आती हैं पुलिकट लेक में, और इनके साथ पेलिकन आती है, किंगफिशर बर्ड आती है, हेरोन्स आती है, पेंटेड स्टॉक्स आती है, स्पून बिल्स और डक्स, ये सब आती हैं। तो ये सब नाम याद रखिएगा। ये माइग्रेटरी बर्ड में पूछ सकते हैं आपको कई सारे ऑप्शन देके। तो पेलिकन भी माइग्रेटरी है, किंगफिशर है, हीरोन्स है, पेंटेड स्टॉक है, स्पून बिल्स एंड डक्स है, ये सब है। फिर एक सर्वत्र प्रहार करके एक डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में एक एक्सरसाइज हुई थी, और इसको किसने किया था? स्कूल ऑफ आर्टरी ने ये कंडक्ट की थी एक्सरसाइज सर्वत्र प्रहार, और ये कहाँ पे की गई थी? देवलाली फील्ड फायरिंग रेंज में। तो ये एक्स सर्वत्र प्रहार है, ये इसको किसने किया था? स्कूल ऑफ आर्टिलरी ने देवलाली में, 2016 की न्यूज है ये। तो ये डिफेंस से रिलेटेड है, ये ऐसे ही आप याद रखिएगा इसमें।
फिर तेलंगाना पहला ऐसा स्टेट हो गया जिसने की कंपलसरी कर दी है gender education at the graduation level. मतलब तेलंगाना में ग्रेजुएशन लेवल पे कंपलसरी हो गई है महिलाओं के लिए एजुकेशन रखना, मतलब महिलाओं को ग्रेजुएट लेवल होना ही चाहिए। तो Telangana has become the first state to introduce compulsory gender education at the graduate level. और इन्होंने 2016 में एक बुक भी पब्लिश की थी और उसका यही था कि जो जेंडर स्टीरियोटाइप्स है उनको हटाना, और बाईलिंगुअल टेक्स्ट बुक थी और इसका जो टाइटल था towards a world of equals. तो तेलंगाना सबसे पहला स्टेट है इंडिया में जिसमें compulsory gender education graduation level पे मैंडेटरी कर दी गई है। इस बुक को भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था जेएनटीयू हैदराबाद में, और इसमें जेंडर से रिलेटेड जो भी स्टीरियोटाइप्स हैं उनको डिस्कस किया जाएगा और वुमेन एम्पावरमेंट और वुमेन को कैसे पॉलिटिक्स में लाया जाए, क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, ये सब चीजें इस बुक में बताई गई। तो ये बुक का नाम याद रखिएगा, toward towards a world of equals, equal होते हैं मतलब मेल और फीमेल। और तेलंगाना पहला स्टेट है इंडिया में जिसने compulsory gender education graduate level पे इंट्रोड्यूस की है। फीफा बैलन डी अवार्ड फोर्थ टाइम मिला था, ये चार बार मिल चुका है अर्जेंटीना के प्लेयर को, लियोनेल मेसी को। देखिए ये तो हो गया 2015 का अवार्ड। पहले क्या होता था कि 2010 से पहले ये award FIFA Ballon d'Or award, FIFA best player award, ये एक ही था। फिर इसको फीफा बैलन डी अवार्ड को आ, नहीं 2010 से लेके 2015 तक फीफा बैलन डी अवार्ड, देखिए जो बैलन डी अवार्ड है ये फ्रांस देता है और जो एक फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड है वो फीफा देती है। 2010 से 15 तक दोनों को मर्ज कर दिया गया था और 2015-16 से मतलब फिर से अलग अलग कर दिया गया है। पहले आप ये याद रखना है आपको कि जो फीफा का बैलन डी अवार्ड है जो फ्रांस देता है वो 2015 का जीता था लियोनेल मेसी ने, अर्जेंटीना के प्लेयर ने, क्योंकि अभी भी एग्जाम में पूछ रहे हैं ये सब चीजें। 2016 का जो FIFA world player of the year 2016 है, 2016 से फिर से अलग कर दिया गया। 2010 से पहले अलग था और 2010 से 15 के बीच में मर्ज कर दिया गया था। क्रिस्टियानो रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल के हैं, उन्होंने बैलोन डी अवार्ड 2016 का जीता है, फ्रांस जो देता है, और प्लस जो फीफा देता है वर्ल्ड बेस्ट मेल प्लेयर का अवार्ड सॉसर में या फुटबॉल में, दोनों 2016 के जो जीते हैं वो जीते हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने, ये पुर्तगाल के हैं। 2015 वाला किसने जीता था? लियोनेल मेसी ने। और बेस्ट फीफा वुमेन प्लेयर 2015 का 2016 को किसको मिला है? कार्ली लॉयड को, जो कि यूएस की हैं। तो ये आप नाम याद रखिएगा जरूर, ये पूछ सकते हैं इसमें 2016 का FIFA world player of the year 2016 या फिर मेल जो वर्ल्ड प्लेयर है उसका अवार्ड मिला है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को, पुर्तगाल के, और प्लस फीफा ये बैलून डी अवार्ड, बैलून डी और जो अवार्ड है ये फ्रांस देता है, ये भी क्रिस्टियानो रोनाल्डो को मिला है पुर्तगाल के। और फीमेल में किसको मिला है? कार्ली लॉयड को, यूएस की है ये।
फिर एक टू टूथुकुडी करके एक प्लेस था तमिलनाडु में, वहाँ पे क्या था कि सौ से ज़्यादा जो वेल्स हैं वो आ गई थी शोर पे। और फिर देखिए वहाँ पे ये कहा जाता है कि कई सारी चीज़ें होती हैं, जैसे इन्वायरमेंट में अगर बैलेंस नहीं रहता तो वेल को एक सोशल एनिमल माना जाता है और वहाँ पे कुछ माइल्ड अर्थक्वेक या फिर ज़्यादा पोल्यूशन और इन सब की वजह से वो शोर में आ गई और कई बार जो वहाँ पे मछुआरे रहते हैं वो उनको किसी तरह धक्का दे के वापस पानी में ले जाते थे। लेकिन इस बार सौ से ज़्यादा आ गई थी और पैंतालीस की डेथ भी हो गई। तो ये नाम याद रखिएगा, टूथुकुडी करके एक प्लेस था तमिलनाडु में जहाँ पे सौ शॉर्ट फिन पायलट वेल्स ये ये शोर पे आ गई थी, किनारे पे आ गई थी और उसमें से पैंतालीस की डेथ हो गई थी। मलेशिया मास्टर्स अगर आप देखें, मलेशिया मास्टर्स ग्रांड प्रिक्स जो गोल्ड है ये 2009 में स्टार्ट हुआ था। 2016 का अवार्ड किसने जीता था? वुमेन सिंगल। देखिए बैडमिंटन के लिए होता है मलेशिया मास्टर। 2016 का जीता था ये पीवी संधू ने और 2017 का जीता है साइना नेहवाल ने। ये बैडमिंटन के लेवल का सेकंड हाईएस्ट ये अवार्ड माना जाता है ये। मलेशिया मास्टर्स 2009 से स्टार्ट हुआ था। 2016 किसने जीता? पीवी संधू ने। 2017 साइना नेहवाल ने। स्मार्ट सिटी को ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? Ministry of development, urban development. और सबसे पहला जो स्मार्ट सिटी 20 की लिस्ट स्टार्ट की गई थी, वो सबसे पहला नाम था भुवनेश्वर उड़ीसा का। वो यूपी के सबसे ज्यादा है, जैसे 98 की जो लिस्ट थी उसमें यूपी के 12 थे। तो ये आप याद रखिएगा। बाकी इसमें लिस्ट देख लीजिए, ये तो काफी पुरानी न्यूज हो चुकी है। ये जरूर याद रखिएगा जो स्मार्ट सिटी मिशन है ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट के अंडर आता है और यूपी में सबसे ज्यादा थी। फिर एक शेड्यूल कास्ट और schedule tribe prevention of atrocities act था, 2015 का अमेंडमेंट था, उसमें यह था कि अगर कोई भी इंटेंशनल टचिंग होगी S C S T women की सेक्सुअल मैनर का विदाउट अगर उसकी कंसेंट लिए बिना, तो ये एक ऑफेंस माना जाएगा। या फिर उसको किसी तरह अगर आप डेडिकेट कर रहे हैं देवादासी या और कोई ऐसी प्रैक्टिस कर रहे हैं जो सेक्सुअली एक्सप्लॉइट कर रही है उसको, तो ये ऑफेंस माना जाएगा। 2017 के बीसीसीआई के अवार्ड आ चुके हैं अभी, ये मार्च में 2017 में आए, तो ये मार्च वाली न्यूज है। देखिए विराट कोहली को तीसरी बार लगातार, ये तीसरी बार मतलब ये इनको मिला है पॉली उमरीगर अवार्ड, जो सबसे अच्छा अवार्ड माना जाता है बीसीसीआई में। तो पॉली उमरीगर जो अवार्ड है ये तीसरी बार मिला है कोहली को, और आर अश्विन को मिला है दिलीप सरदेसाई अवार्ड। और अगर आप देखेंगे तो इस बार सबसे एक इंपॉर्टेंट जो अवार्ड हुआ है कि बीसीसीआई ने पहली बार ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड एक वुमेन क्रिकेटर को भी दिया है, उनका नाम है शांता रंगास्वामी। ये जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये अभी पहली बार हुआ है। बीसीसीआई के अवार्ड 2017 के अगर आप हाईलाइट देखेंगे तो देखिए सबसे पहले कर्नल सी के नायडू जो life time award achievement award ये मिला राजेंद्र गोयल को, पद्माकर शिवालकर को।
BCCI life time achievement award for women ये पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया, ये किसको मिला है? शांता रंगास्वामी को। फिर और भी कई सारे पॉली उमरीगर अवार्ड कोहली को मिला है तीसरी बार, दिलीप सरदेसाई अवार्ड मिला है इंडिया के बेस्ट क्रिकेटर को, जिसने कि वेस्ट इंडीज सीरीज़ 2016 में परफॉर्म किया, आर अश्विन को। तो दिलीप सरदेसाई अवार्ड मिला है आर अश्विन को, पॉली उमरीगर अवार्ड मिला है कोहली को तीसरी बार। फिर लाला अमरनाथ अवार्ड रणजी ट्रॉफी में बेस्ट ऑलराउंडर के मिला है जलज सक्सेना को। और फिर कई सारे अवार्ड हैं, मतलब इतना आप देख लीजिए, अगर मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट नहीं। बेस्ट अंपायर का देख लीजिए डोमेस्टिक क्रिकेट में Nitin Menon, best performance BCCI domestic tournament में Mumbai cricket association. BCCI award 2017 के हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इन्होंने पहली बार ये life time achievement award female के लिए यानी कि वुमेन क्रिकेटर्स के लिए भी इंट्रोड्यूस किया है। शांता रंगास्वामी को सबसे पहला अवार्ड मिला है life time achievement award for women. और कोहली को तीसरी बार पॉली उमरीगर अवार्ड मिला है, अश्विन को दिलीप सरदेसाई अवार्ड मिला है वेस्ट इंडीज ट्रॉफी जीतने के लिए, वेस्ट इंडीज सीरीज़ जीतने के लिए इंडिया के बेस्ट क्रिकेटर का। तो ये आप दो तीन चीजें याद रखिएगा ज़रूर। और जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है कर्नल सी के नायडू जो अवार्ड है वो मिला है पद्माकर शिवलकर को और राजेंद्र गोयल को। तो ये आप याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी एक बार देख सकते हैं ये पॉज करके। देखिए seventy fourth golden globe award हुए थे ये 2017 में के मैं बता रहा हूँ। इसमें ला ला लैंड को सात कैटेगरीज में नॉमिनेट किया गया था और सातों में इसने अवार्ड जीते। तो मोस्ट सक्सेसफुल फ़िल्म थी ये गोल्डन ग्लोब की अवार्ड की हिस्ट्री में। गोल्डन ग्लोब जो अवार्ड होते हैं ये कोई भी अगर बेस्ट परफॉर्म करता है फ़िल्म में और टेलीविज़न में अमेरिका में, उसके लिए दिए जाते हैं। जैसे बेस्ट अगर पूरी दुनिया में देखेंगे तो एक एकेडमी अवार्ड होते हैं जो ऑस्कर होते हैं, लेकिन अगर अमेरिकन टेलीविज़न में और फ़िल्म में जो बेस्ट परफॉर्म करता है उसके लिए गोल्डन ग्लोब दिए जाते हैं। जिमी फैल्कन इसकी होस्ट थे ये, और मेरिल स्ट्रीप को अनाउंस किया गया Cecil B DeMille life time achievement award, मतलब जो गोल्डन ग्लोब का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड था वो मिला है मेरिल स्ट्रीप को। उसके बाद ये देखिए ला ला लैंड को सात अवार्ड मिले हैं, including best director, best screenplay, best motion picture, musical और कॉमेडी। और और अगर आप देखें, देखिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड में सेवेंटी फोर्थ में बेस्ट पिक्चर ड्रामा वाइज है मूनलाइट और म्यूजिकल और कॉमेडी वाइज है La La Land. Best TV series है द क्राउन और म्यूजिकल और कॉमेडी टीवी सीरीज़ है अटलांटा। मेन इसमें ला ला लैंड ही है। और ला ला लैंड के बारे में एक और चीज़ है कि जैसे ऑस्कर में इसका नाम अनाउंस कर दिया था ला ला लैंड, लेकिन वो जीती कौन थी? मूनलाइट। ये आप याद रखिएगा। रोड सेफ्टी वीक 2016 में भी मनाया गया था, 11 जनवरी 2000 11 जनवरी से 2000 ये 11 जनवरी से 11 17 जनवरी तक, और उसकी थीम थी road safety time for action की।
तो रोड सेफ्टी वीक 2016 मनाया गया था, उसकी जो थीम थी road safety time for action. Union government ने टारगेट किया था कि जो रोड एक्सीडेंट होते हैं उनको 2019 तक आधे करना, डेढ़ लाख होते हैं हर साल एक्सीडेंट लगभग। इस बार फिर से मनाया गया, देखिए ministry of road transport and highways ने। तो इन्होंने ट्वेंटी एट्थ रोड सेफ्टी वीक मनाया गया था नाइन जनवरी से, और उसके लिए इन्होंने दो ये मोबाइल ऐप भी स्टार्ट किए, एम ये ई चालान ऐप है और एम परिवहन ऐप है। रोड सेफ्टी वॉक और एसी कंपटीशन, कई सारी चीजें इन्होंने की। इसमें देखिए दो मोबाइल ऐप हैं ये स्टार्ट किए, ई चालान और एम परिवहन। ई चालान क्या है, ये कॉम्प्रिहेंसिव डिजिटल सॉल्यूशन है ट्रांसपोर्ट इन्फोर्समेंट के लिए, और और भी कई सारी चीजें इंटीग्रेट कर दी गई वाहन और सारथी एप्लीकेशन से। इसमें कई सारे यूजर फ्रेंडली फीचर भी दिए गए हैं जो कि ट्रैफिक इन्फोर्समेंट सिस्टम के लिए यूजफुल हो सकते हैं। फिर एक एम परिवहन है, ये सिटीजन सेंट्रिक ऐप है, ये कई सारे जो ट्रांसपोर्ट रिलेटेड सर्विसेज है उनको फैसिलिटेट करेगा। उसके अलावा वर्चुअल ड्राइविंग लाइसेंस भी इससे मिल सकता है, एम परिवहन से रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी मिल सकता है। और इसके अलावा जो गुड समारिटन्स होते हैं, मतलब देखिए अगर आप रास्ते में कहीं जा रहे हैं और किसी का एक्सीडेंट हो गया तो जो उसकी हेल्प करता है रुक के उसको बोलते हैं समरिटन्स। तो जो लोग अच्छे समरिटन्स हैं जो इस किसी के एक्सीडेंट में हेल्प करते हैं उनके लिए भी ये जो एम परिवहन ऐप है ये यूजफुल हो सकता है कि वो लोग डायरेक्टली रिपोर्ट कर सकते हैं पिक्चर क्लिक करके, और अगर वो अपनी आइडेंटिटी नहीं बताना चाहते हैं तो ना बताएं, लेकिन कम से कम रिपोर्ट करके जिसका भी एक्सीडेंट हुआ है उसको बचा लें, उनके लिए है ऐप ये। एम परिवहन ऐप है और ई चालान, ये जरूर याद रखिएगा, इसको ministry of road transport and highways ने इंट्रोड्यूस किया है। ट्वेंटी एट्थ रोड सेफ्टी वीक। अब आप ये बताइए कि इसकी जो ट्वेंटी एट्थ रोड सेफ्टी वीक की थीम क्या थी? जो लोग सीरियसली इसको सुन रहे हैं उसको बताइएगा जरूर, ये चीज मैं भूल गया हूं इसमें। उसके अलावा अभी मिनिस्ट्री, रोड मिनिस्ट्री ने एक चीज ये इंट्रोड्यूस की थी, हाईवे एडवाइजरी सिस्टम। ये देखिए पिछली साल ये इंट्रोड्यूस किया था। ये दिल्ली जयपुर हाईवे में 2400 किलोमीटर में 12 नेशनल हाईवेज इसमें कवर करते हुए 13 स्टेट को। और ये एच एस क्या है, यानी कि हाईवे एडवाइजरी सिस्टम एक free to air information distribution system होता है कि जो रेडियो का यूज करके ये कई सारी चीजें, ये जो भी इंफॉर्मेशन है उसको कलेक्ट करता है, डेटा को कलेक्ट करता है, प्रोसेस करता है, एनालाइज करता है और उसी हिसाब से फिर अलर्ट जनरेट करता है और ये रेडियो पे ब्रॉडकास्ट कर देता है। तो हाईवे एडवाइजरी सिस्टम टाइप का एडवाइस करता है ये। फिर ये, ये तो आपने देखा ही होगा, ये जनवरी 2016 में सबसे, देखिए जो क्रॉप इंश्योरेंस की अगर आप देखेंगे इंडिया में हिस्ट्री, 1985 में एक सबसे पहले स्कीम आई थी जो क्रॉप इंश्योरेंस की कॉम्प्रिहेंसिव क्रॉप इंश्योरेंस करके थी कुछ। फिर उसके बाद आई है एन यानी कि नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम, वो आई थी 1999 से लेके 2000 वाले फाइनेंशियल ईयर में। और फिर आई थी एक मॉडिफाइड एन यानी कि M N A I S modified national agriculture insurance scheme, वो आई थी 2010-11 में। ये एग्जैक्ट ईयर भी रट लीजिएगा आप। और उसके बाद आई है प्रधानमंत्री फ़सल बीमा योजना, ये जो पुरानी स्कीम थी उन सबको इंटीग्रेट करके एक नई स्कीम बना दी गई, प्रधानमंत्री फ़सल बीमा योजना। और ये इसके अलावा भी कई सारे जैसे इनिशिएटिव प्रधानमंत्री मोदी ने, मोदी जी ने किए थे कि फार्मर्स की इनकम को डबल कर देंगे, उसी रिले, उसी से रिलेटेड है ये सब चीजें। देखिए इसमें कुछ, ये मैं कई बार बता चुका हूँ, इसका वीडियो भी बना चुका हूँ। इसमें दो परसेंट प्रीमियम देना होगा खरीफ क्रॉप्स के लिए। देखिए याद रखने की ट्रिक ये है कि दो ज्यादा है, डेढ़ कम है, और खरीफ में ज्यादा वर्ड होते हैं, तो दो परसेंट हो गया खरीफ के लिए, क्योंकि दो परसेंट है ये तो ज्यादा है, खरीफ है। डेढ़ परसेंट है तो रबी है। रबी में देखिए वन टू थ्री फोर है, चार इसमें केवल ये अल्फाबेट्स हैं, और इसमें खरीफ में कितने, छह अल्फाबेट हैं। तो ये दो परसेंट और डेढ़ परसेंट का कंफ्यूजन ना रहे। दो परसेंट इसमें प्रीमियम देनी पड़ेगी खरीफ क्रॉप्स के लिए, डेढ़ परसेंट देनी पड़ेगी रबी के लिए। कॉमर्शियल और जो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हैं उनके लिए सिर्फ पाँच परसेंट देनी पड़ेगी। प्रीमियम रेट काफी लो रखे गए हैं कि हर ज्यादा से ज्यादा, देखिए अभी जो टोटल इंश्योरेंस यहाँ पे इंटेंसिटी है जो क्रॉप इंश्योरेंस की इंडिया में 20-25 परसेंट के आसपास है, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टारगेट है 45 परसेंट, पचास परसेंट उसको बढ़ाना है, इसीलिए काफी लो रखे गए हैं। जितना बैलेंस होगा सब गवर्नमेंट देगी, उसमें कोई भी अपर लिमिट नहीं रखी गई गवर्नमेंट सब्सिडी के लिए। अगर इवन जो बैलेंस प्रीमियम 90 परसेंट होगी तो वो भी गवर्नमेंट देगी, ये सब लिखा हुआ है इसमें। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो में देखिए लिखा हुआ है। और ये जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है ये अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर है, तो ये आप याद रखिएगा। अब तो कैपिंग हटा दी गई है, कोई अपर लिमिट नहीं है। जो पहले ये प्रीमियम रेट के लिए कैपिंग रखते थे वो भी हटा दी गई है। पुरानी जो क्रॉप इंश्योरेंस से रिलेटेड स्कीम थी उन सबको इंटीग्रेट कर दिया गया है। टेक्नोलॉजी के यूज को ज्यादा प्रमोट किया गया है, स्मार्टफोन, डीडी किसान और कई सारी चीजें की गई हैं। मेन चीज है कि जो न्यू क्रॉप इंश्योरेंस है ये in line with one nation one scheme है, और इसमें कई सारी जो पुरानी स्कीम थी उनके बेस्ट फीचर इंक्लूड कर दिए गए। तो ये था part two of all the current affair from January 2016 से लेके अप्रैल 2017 तक। तो देखिए पहले में हम कवर कर रहे हैं, पहले हम कवर कर रहे हैं जनवरी 2016 से लेके दिसंबर 2016 तक की पूरी इवेंट। और इसमें मैं वैसे इस जो सीरीज है दो पार्ट हो चुके हैं इसमें पूरा, ये यूपीपीएससी के लिए, SSC एग्जाम के लिए, एमपीएससी और जितने भी 2017 के जो एग्जाम्स हैं यूपीएससी के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट होगी ये। और जनवरी 2016 से लेके अप्रैल 2017 तक की जहां भी जो भी न्यूज मिल रही है मुझे वो सब इंपॉर्टेंट इसमें कवर कर रहा हूँ। दो पार्ट हो चुके हैं, शायद इसमें 10-15 पार्ट और लगेंगे और ये पूरी CURRENT AFFAIR हो जाएगी अपनी जनवरी 2016 से लेके फरवरी सॉरी जनवरी 2016 से लेके पहले दिसंबर 2016 तक प्लस अप्रैल 2017 तक, क्योंकि 21 मई को यूपीपीएससी का मेन प्रीलिम्स है यूपीपीएससी का, और उसके बाद फिर SSC एग्ज़ाम है और यूपीपीएससी है। यूपीएससी तो ये सबके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, प्लस Railway एग्ज़ाम के लिए, बैंकिंग, आईबीपीएस।